नमस्ते सर्वदेवानां वरदासी हरिप्रिये या गति सतत्पन्नानां सामे भिवे दर्शनात् आवाहनम न जानामि न जानामि विसर्जनम पूजा चैव न जानामि क्षमस्व परमेश्वर। मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तहीनम सुरेश्वर यत्त पूजितम मया देवी परिपूर्णम तदस्तु मे। जब कभी हम और आप मंदिर जाते हैं, पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, भगवान को नैवेद्य चढ़ाते हैं, तो कहीं न कहीं अंत में हम आप मंदिर की परिक्रमा करना भूल जाते हैं, या जब करने लगते हैं तो हमें ये मालूम ही नहीं पड़ता है कि इस मंदिर की कितनी परिक्रमा करनी चाहिए। यदि आपको इसका जानकारी है तो अच्छी बात है, यदि आपको इस विषय में कोई जानकारी नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि किस देव की कितनी परिक्रमा आपके लिए शास्त्रों में बताई गई है। जय श्री महाकाल। मैं Rahul Tiwari आप सभी का आपका अपने इस चैनल में हृदय से स्वागत करता हूं। दोस्त, यदि आप किसी भी मंदिर में जाते हैं, पूजा अर्चना जो भी आपके शक्ति अनुसार है, नैवेद्य फल कुछ न कुछ उपहार चढ़ाते ही हैं, और अंत में जब हम पूजा पाठ कर लेते हैं तो हमारे मन में विचार आता है कि भगवान की मूर्ति है तो हम प्रदक्षिणा कर लेते हैं, भगवान की परिक्रमा कर लेते हैं। और परिक्रमा करने के बाद मन में कभी-कभी ये शंका आ जाती है कि हमने कितनी बार परिक्रमा की, दो की कि तीन की, या कितनी करनी चाहिए। इसका जवाब क्या है? तो आपके लिए मैं बता दूं कि ये जो श्लोक है, आप इस श्लोक को ध्यान में रख सकते हैं। एकः चंडः रवि सप्तः त्रिस्तकार्य विनायक हरे चतस्रः कर्तव्य शिव इस्यार्ध प्रदक्षिण। हमारे भागवत में, पुराण में, वेद में इसका उल्लेख किया गया है कि किस मंदिर की कितनी परिक्रमा करनी चाहिए, जिसमें से ये श्लोक आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। एकः चंड, यदि आप किसी भी मंदिर में जाते हैं माता जी के, तो उसकी एक परिक्रमा आपके लिए बताई गई है। रवि सप्ताह, यदि आप सूर्य जी के मंदिर में जाते हैं, सूर्यकुल के मंदिर में जाते हैं, तो वहां पे आपको उनकी सात परिक्रमा करनी चाहिए। एकः चंड रवि सप्तह त्रिस्त कार्य विनायक। विनायक, विनायक मतलब गजानन महाराज। तीन परिक्रमा के लिए गणेश जी को बताया गया है। त्रिस्त कार्य विनायक हरे चतस्त्रः कर्तव्य। कृष्ण भगवान, राम जी, विष्णु जी के यदि आप मंदिर में जाते हैं तो आपको उनकी चार परिक्रमा करनी चाहिए। हरे चतस्त्रः कर्तव्य शिव ईश्यार्ध प्रदक्षिण।
और यदि आप शंकर जी के मंदिर में जाते हैं, शिव जी के मंदिर में जाते हैं, तो आपको उनकी अर्ध प्रदक्षिणा करनी चाहिए, पूरी भी नहीं करनी चाहिए। इसलिए हमारे शिव जी भोले हैं, हर काम में सरलता। तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा, यदि आप किसी मंदिर में जाते हैं तो आपको माता रानी की यदि है तो उनकी एक परिक्रमा करनी है। यदि आप श्री राम जी के, कृष्ण जी के, विष्णु जी के मंदिर में जाते हैं तो आपको चार बार परिक्रमा करनी है। और यदि गजानन महाराज के मंदिर में जाते हैं तो तीन बार परिक्रमा करनी है। सूर्य भगवान के मंदिर में जाते हैं तो आपको सात बार परिक्रमा करनी होती है। और यदि आप शंकर जी के, महादेव जी के मंदिर में जाते हैं तो आपको अर्ध परिक्रमा करनी है। इतना आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। यदि बातें अच्छी लगी हो, सच्ची लगी हो और जानकारी के लिए अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। जय श्री महाकाल। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।